तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे b.a 5th semester के political science के सेकेंड पेपर के syllabus और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट परीक्षा देने वाले हैं rajniti shastra की यानी कि political science की, और वो b.a 5th semester के हैं, तो उनको ये वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखनी चाहिए। उनको पता चलेगा कि जो b.a 5th semester में उनका political science का जो पेपर होने वाला है उसमें जो प्रश्न आएंगे वो कहाँ से आएंगे, कौन से syllabus से आएंगे, कौन से टॉपिक्स से आएंगे, ये जानकारी आपको मिलेगी। क्योंकि भाई कहाँ से प्रश्न आएंगे, किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, ये जानकारी आपको होनी चाहिए, वरना आप तैयार क्या करेंगे, ठीक है। जैसे कि आपने b.a 1st semester में भी political science की परीक्षा दी होगी, सेकेंड में भी दी होगी, थर्ड में दी होगी, इसी तरह हर सेमेस्टर में आपने political science की परीक्षा दी होगी अगर आपका सब्जेक्ट होगा तो, ठीक है। तो हर सेमेस्टर में आपको अलग-अलग syllabus था और अलग-अलग टॉपिक्स थे और क्वेश्चन भी अलग-अलग आए थे। ऐसा तो है नहीं कि जो फर्स्ट सेमेस्टर में क्वेश्चन आए थे वही सेकेंड सेमेस्टर में आए थे, ठीक है, क्योंकि पूरा का पूरा syllabus ही अलग था तो क्वेश्चन भी अलग आएंगे। इसी तरह 5th semester में भी पूरा syllabus टॉपिक्स अलग है और प्रश्न भी आपको अलग ही आएंगे, ठीक है। लेकिन जितने भी प्रश्न होंगे वो भी b.a 5th semester का जो syllabus है, टॉपिक्स है, उसी से संबंधित होंगे, ठीक है। क्योंकि भाई जो लेसन है, जो बुक है, ठीक है, 5th semester में उसी से प्रश्न बनेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। यानी syllabus और टॉपिक्स से ही प्रश्न आएंगे। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, बी आपका तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका फिफ्थ है यानी कि पंचम सेमेस्टर है, और प्रश्न पत्र का नाम है सेकेंड पेपर, ठीक है, यानी कि political science का सेकेंड पेपर का syllabus है और जिसका नाम है प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे पूरा पूरा जो syllabus है 8 यूनिट, 8 चैप्टर, 8 टॉपिक्स में डिवाइड है। आप चैप्टर बोले, यूनिट बोले, टॉपिक्स बोले, सब एक ही है। तो ये 8 यूनिट में डिवाइड है, पूरा का पूरा इंग्लिश में चैप्टर है, syllabus है, टॉपिक्स है, लेकिन आप अच्छे समझ सके, हम आपको अच्छे समझा सके, इसलिए पूरे syllabus को, टॉपिक्स को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है। तो अब हम आते हैं फर्स्ट यूनिट की ओर, जो कि हिंदी में मैंने कन्वर्ट कर रहा है, कर रखा है। आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है, ठीक है। तो सबसे पहले जानें कि कहाँ कहाँ से प्रश्न बनेंगे, कौन से टॉपिक्स से। तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखेंगे तो मैं गारंटी दे रहा हूँ आप खुद ही बोलेंगे कि हाँ सर क्या आप बताए हैं। पहला पॉइंट है, यानी कि पहला जो टॉपिक्स है, लोक का अर्थ बताइए, ठीक है। लोक के कई सारे अर्थ हैं जो स्टूडेंट नहीं जानते, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। लोक का अगर आप आम बात, आम बात में ऐसे सुनते होंगे तो लोक का मतलब होता है संसार, दुनिया, विश्व, ऐसे आप लोग समझते हैं लोक पूरा ब्रह्मांड, ठीक है, लोक दुनिया संसार। लेकिन ये political science है, political science में जो लोक शब्द है इसका जो अर्थ है वो सरकार से लगाया जाता है, गवर्नमेंट से, ठीक है। किसका? सरकार से इसका अर्थ लगाया जाता है, यानी कि गवर्नमेंट से, ठीक है, प्रशासन से। तो लोक का अर्थ बताना यानी कि सरकार का मतलब क्या होता है, सरकार का जो स्वरूप है वो कैसा है, इसका क्षेत्र कहाँ तक है और इसका महत्व यानी कि सरकार का महत्व क्या है, यानी कि जो प्रशासन है, ठीक है, इसका महत्व क्या है, ये आपको लिखना है। यानी कि सरकार है क्या और कैसे बनती है, इसका क्षेत्र कहाँ तक है, इसका ज़रूरी क्यों होता है प्रशासन, लोक प्रशासन, ठीक है। और लोक प्रका-, प्रकाशन का, प्रशासन का जो विकास है, लोक प्रशासन, ठीक है, प्रकाशन बोल दिया गलती, प्रकाशित का मतलब हो गया किसी चीज़ को जारी करना। तो लोक प्रशासन मतलब कि जो मतलब कि गवर्नमेंट है, सरकार है, उसके जो नियम कानून है, सिस्टम है, महत्वपूर्ण टॉपिक से ये भी है लोक प्रशासन का विकास। लोक का मतलब सभी प्रशासन का मतलब गवर्नमेंट मतलब कि सरकार, पूरा जो प्रशासन होता है, ठीक है, इसका विकास कैसे कैसे हुआ। और लोक प्र, प्र, जो प्रकाश प्रशासन है एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। लोक प्रशासन से जुड़े कई सारे क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे लोक प्रशासन के बारे में बताइए, लोक प्रशासन क्या है, तो लोक प्रशासन वो है, ठीक है, लोक प्रशासन वह भाग है जो सामान्य जनता के लाभ के लिए होता है, उसको हम लोग लोक प्रशासन कहते हैं। लोक प्रशासन का प्रशा लोक लोक प्रशासन का जो संबंध है वो मतलब कि सभी नीतियों से होता है, ठीक है। वो सार्वजनिक नीतियाँ भी हो सकती हैं और उसकी आ, कुछ उससे जो संबंधित नीतियाँ होती हैं उससे भी हो सकता है। कहने का मतलब इसका संबंध सार्वजनिक और साथ साथ में जो आ, खुद की एक तरीके से वो सामान्य बोलते हैं, ठीक है, सामान्य और सार्वजनिक नीतियों से इसका संबंध होता है लोक प्रशासन का, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट है एक अनुशासन क्या है, ठीक है, ये बहुत कम आने को उम्मीद है। सार्वजनिक और निजी प्रशासन में संबंध बताइए, सार्वजनिक और निजी प्रशासन के रूप बताइए, ऐसा प्रश्न हो सकता है। और अगला जो है वो आधुनिक राज्य में लोक प्रशासन की क्या भूमिका है, यानी कि जो आधुनिक राज्य है करंट समय में, इसमें लोक प्रशासन की क्या रोल है, क्या भूमिका है, आपको लिखना है, ठीक है। एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, ध्यान रखेंगे। अगला यूनिट है सेकेंड यूनिट में आपको क्वेश्चन बनेंगे, संगठन के प्रकार बताइए। इस समय जैसे कि ट्रेंड चल रहा संगठन को लेकर कि सर मतलब कि संगठन से बड़ा कोई सिस्टम नहीं है, संगठन से बड़ा कुछ कुछ भी नहीं होता है, सरकार भी नहीं होती है, संगठन के अंडर ही सरकार होती है। तो संगठन के टाइप बताना है और संगठन आधार और सिद्धांत बताना है, मतलब संगठन के आधार क्या है, सिद्धांत क्या है, प्रकार क्या है। और वैज्ञानिक प्रबंधन, शास्त्रीय सिद्धांत क्या है, वैज्ञानिक प्रबंधन क्या होता है, शास्त्रीय सिद्धांत क्या है, और प्रमुख विद्वान मैक्स वेबर का नौकरशाही सिद्धांत क्या है। ऐसा क्वेश्चन आएगा कि मैक्स वेबर का नौकरशाही सिद्धांत क्या है, या फिर मैक्स वेबर नौकरशाही सिद्धांत का उल्लेख कीजिए, बताइए, ऐसे प्रश्न हो सकते हैं, ठीक है। अगला कि मानव संबंध सिद्धांत क्या है, तो मानव संबंध सिद्धांत कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। निर्णय लेने का सिद्धांत, किसी चीज़ का डिसीजन लेते हैं तो उसके भी अलग अलग सिद्धांत होते हैं, ठीक है, ये टॉपिक्स है। पारिस्थितिकी सिद्धांत, ये भी एक सिद्धांत है, इससे भी जुड़े क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये टॉपिक्स है जिनसे संबंधित प्रश्न आएंगे, जैसे निर्णय लेने के सिद्धांत का की व्याख्या कीजिए, निर्णय लेने सिद्धांत के बारे में लिखिए, ऐसे प्रश्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। यूनिट नंबर थर्ड में आपको देखने को मिलेगा मुख्य कार्यकारी। मुख्य कार्यकारी मतलब कि मुख्य जो मुखिया, मेन, ठीक है, प्रकार और कार्य, लाइन स्टाफ की प्रशासन के मुख्य कार्यकारी, जिनमें आ जाएगा कि मुख्य कार्य कार्यकारी के प्रकार बताइए, मुख्य कार्यकारी के कार्य क्या होते हैं, ठीक है, जो भाई किसी भी प्रशासन का जो भी स्टाफ होता है उसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। सहायक एजेंसियाँ क्या होती हैं, डिपार्टमेंट क्या होता है, सार्वजनिक निगम क्या है, बोर्ड और आयोग स्वतंत्र नियामक आयोग के बारे में बताइए, ठीक है, और प्रत्यायोजित विधान, ठीक है। लेकिन इसमें से जो मुख्य है वो सार्वजनिक निगम है और सहायक एजेंसियां हैं, ठीक है, और विभाग है, ठीक है, बोर्ड और आयोग है। ये तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जहाँ से प्रश्न बनेंगे। अगला जो यूनिट है वो यूनिट नंबर फोर्थ है, इसमें बजट की अवधारणा जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। बजट के बारे में आपको अच्छे से मैंने बताया है पिछले वर्षों में, और जल्द ही हम आप लोगों के समझ बजट के बारे में अच्छे एक्सप्लेनेशन करके आप लोगों को समझाएंगे भी। बजट सिंपल सा अर्थ होता है बजट का, ध्यान से सुन लीजिए। तो जो बजट होता है ये आपके आय और व्यय का विवरण होता है, यानी कि आपके एक साल में या महीने में आपने कितना खर्च किया और आपने कितना इनकम किया, मतलब कि कितना आपने कमाई की है और कितना खर्च किया है, उसी का विवरण होता है सिंपल शब्दों में बस, ठीक है। बाकी इसके बारे में जो बजट होता है ये किसी फाइनेंशियल मतलब कि कोई किसी भी कंपनी या फिर कोई भी फैक्ट्री सब फाइनेंशियल ईयर में इसको कैलकुलेट करते हैं, यानी कि वो बोलते हैं कि हाँ इस साल का 2022 और 23 का, 2023 और 24 का बजट कितना रहा, मतलब कि उस कोई कंपनी उन्होंने खोली तो उसमें कितना हमने इन्वेस्ट किया और उससे कितना हमें मिला, ठीक है। तो इन सभी का जो विवरण होता है उसको बजट बोला जाता है, ठीक है। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में डिटेल में हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। हालांकि ये जान लीजिए कि आय और व्यय के विवरण को हम आ, बजट कहते हैं, जो कि एक महीने और एक साल में कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। आप महीने में ले सकते हैं या फिर साल में ले सकते हैं। निर्माण एवं कार्यान्वयन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। बजट, खाता और लेखा परीक्षा, मतलब कि बजट की परिभाषा, बजट की अवधारणा, और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। और खाता और लेखा परीक्षा बहुत कम आते हैं तो इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन है syllabus में तो ध्यान रखेंगे। अगला यूनिट नंबर फाइव है कि प्रशा प्रशासनिक कानून क्या है। प्रशासनिक कानून किसे कहते हैं, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, नोट कर लीजिए। प्रत्यायोजित विधान ये बहुत कम आता है। प्रशासनिक न्यायाधिकरण ये इंपॉर्टेंट है। प्रशासनिक न्यायाधिकरण क्या है, प्रशासनिक कानून क्या है, ये दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक से नोट कर लीजिए, ठीक है। यूनिट नंबर सिक्स में आपको देखने को मिलेगा नया लोक प्रशासन, मतलब कि नया जो लोक प्रशासन सिस्टम बनाया गया है उसके बारे में परिभाषा लिखना होता क्या है, और नया लोक प्रबंधन क्या है, नया लोक सेवा दृष्टिकोण क्या है, और सुशासन क्या है। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, ये आपकी परीक्षा में फंसेंगे, इनको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी भी जानकारी हम आपको भी दे देंगे। अगला यूनिट है सेवन नंबर कि विकास प्रशासन क्या होता है, विकास प्रशासन की अवधारणा, बताइए, ठीक है। और प्रशासनिक विकास के बीच संबंध क्या है, ये आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। और राजनीतिक एवं अस्थायी कार्यकारी क्या होता है, राजनीतिक एवं अस्थायी कार्यकारी में डिफरेंस बताइए, अंतर बताइए, ऐसा प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। अब यूनिट नंबर एट में आ गए। यूनिट नंबर एट में आपको भारतीय प्रशासन का विकास कैसे हुआ, भारतीय प्रशासन के विकास के बारे में लिखिए, ठीक है। प्राचीन समय में इसका विकास कैसे हुआ, मध्यकालीन समय में इसका विकास कैसे हुआ और आधुनिक समय में इसका विकास कैसे हो रहा है। यानी कि भारतीय प्रशासन का विकास कैसे हुआ प्राचीन समय में, मध्यकालीन समय में और आधुनिक समय में, ये आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, अगर प्रश्न आता तो। तो इन तीनों समय में कैसे कैसे इसका विकास हुआ, स्टेप बाय स्टेप या फिर धीरे धीरे करके कैसे हुआ और किसका क्या किस चीज़ का ज़्यादा योगदान रहा इसमें, ये आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यही आठ यूनिट से संबंधित ही प्रश्न पूछे जाएंगे। फिलहाल मैंने मोटा माटी आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और उनसे बनने वाले क्वेश्चन के बारे में जानकारी दे दी। अगर अभी से आप तैयारी करना चाह रहे हैं तो इन सभी टॉपिक्स का इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो मैंने आपको बताया, इनको आप लोग इंटरनेट पर सर्च कर लीजिएगा, उत्तर पढ़ लीजिएगा। बाकी जल्द ही हम आप लोगों के समस्त मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और साथ साथ में उसका उत्तर प्रस्तुत करने वाले हैं और जल्द ही हमारी वीडियो आएगी, उसमें क्वेश्चन भी होंगे, उत्तर भी होगा और पूरी पूरी नोट्स रहेगी, उसमें पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो आप अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। अगर अभी से तैयारी करना चाह रहे हैं तो आप लोग इन सभी का उत्तर धीरे धीरे पढ़ना शुरू कर दीजिए इंटरनेट पर सर्च करके। बाकी एक बार या फिर दो बार वीडियो को देखने से पूरा syllabus या मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नहीं समझ में आते हैं। कम से कम तीन से चार बार वीडियो देखिए, तभी आपको हर एक टॉपिक्स और हर एक क्वेश्चन को समझने में आसानी होगी। क्योंकि एक ही बार वीडियो देखने से या एक ही बार बुक पढ़ने से या कुछ भी देख रहे हैं तो हर चीज़ समझ में नहीं आती। वरना जो छः महीने में पेपर होता, साल में पेपर होता, वो एक ही महीने में ना करा दिया जाए, आपको एक ही दिन पढ़ा के दूसरे दिन पेपर ना ले लिया जाए। तो ये आप इस बात को भी ध्यान रखें, वरना एक बार वीडियो देख लेते बोलते समझ ही में नहीं आया, समझे अरे दो तीन बार चार बार वीडियो देखे तभी तो आएगा बाबूजी। वरना आप लोग समझते हैं ना कि हर हर एक इंसान को एक ही बार बताने सब चीज़ आता तो I S P C S आज सब बड़े बड़े अधिकारी होते, ठीक है। तो कम से कम रिपीट करिए, समझिए, तब आपको समझ में आएगा, ठीक है। बाकी हम आप लोगों के समस्त और भी वीडियो लाते रहेंगे हर सब्जेक्ट की, syllabus की, हिंदी में पूरा का पूरा syllabus. और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।